बिस्मिल्लाहि रभ्मान रहीम डे स्टूडिन्स आज हम सेट्स के बारे के पढ़ रहे हैं सेट्से रिलेट एक वडियों हम पहले में वायर विकर चुटे हैं इसका एक और खोशर आज हम जो है आपको समझाने की कोशिश करेंगे तो आज कर जो हमारा टॉपिक है वो है एकस्प्रेसिंग एक सेट्स किसी सेट को किस तरह से एकस्प्रेस किया जाता है यह हम सीखेंगे और इस से रिलेट जो है कोई तीन कुश्चन्स आपकी एकसरसाईज के अंदर बनेंगे इसको इंशाल neoliberalर के दिरे हम आग animal हो संधारे की कोशिश करते हैं तो देखें से लिए expressing asset किसी set को पिस तरने करीकों सिरे इस परीकों से express किए जाता है पहला जो तरीका है पहला वह है descriptive arm इसका मतलम है कि descriptive form यह हम करकर का है किसी set को किस तरह से express करते है describe with a statement किसी की सेट को एक स्टेटमेंट की शेटल में लिखना descriptive form लाता है चादे एक जम्पल्स आपके सामने है N is a control, set up natural numbers देखें आप यहां पर एक statement के दरीयर हमने यहां पर लिखा है This is descriptive form इसी तरह से P is a control, set up prime numbers यह आप statement सामने इस तरह से लिखना जलाता है descriptive form जब कि इसका दूजरा जो हिसा है को है tabular form Tabular form का मतलब क्या है List, list the element with the brackets यारी आपके सामने bracket की शकल में किसी भी set के elements को bracket की शकल में लिखना और comas के जरीए इस elements को हम आपस में separate करते हैं आपके सामने example मुझूद है यह first five even numbers का set है two, four, six, eight, ten एक bracket की शकल में हमने लिखा है और comas के जरीए इसको हमने आपस में separate किया है इस तरह लिखने को हम कहते है tabular form एक और example आपके सामने है one, three, five, seven और numbers का set है एक bracket की शकल में हमने लिखा है comas के जरीए इसको separate करते है तीसरा जो है इसका वो है set builder form describe भी है common property एक common property के जरीए बयान करने को हम कहते है set builder form for example आपके सामने हैं x such that x belongs to natural numbers यह इसकी common property है यानि natural numbers की common property को हमने इस अंदाज ने लिखा यह कहला दाए आपका set builder form इस इतरा से prime number को हमने यहाँ देखे x such that x belongs to prime numbers prime numbers को हमने generalize करके लिख दिख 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 वान टू फ्री फोर फाइफ यह एक set builder form है इसको मैं अगर descriptive form है लिखना चाहूं तो कैसे में सबसे पहले पिछाने कि इसके अंदर कौन से elements हैं आप पर अच्छे तरह जानते हैं कि यह first five natural numbers का set है first five natural numbers का set इसको अगर मैं statement की शकल में लिखू तो यह बन जाएगा descriptive form for example अब आप देखें इसको statement की शकल में लिखें set of first set of first five natural numbers तो यह किलाता है descriptive form इसके लावा अगर मैं एक और example इससे लिए देखू तो यह आप देखें two four six eight daughter तो यह आप देखें यह even numbers का set all even numbers का set मैंने कि इन बाउंड नहीं किया जाके 10 year 20 पे खत्म नहीं किया बरकि dot dot लगा दिया है इसका मतलब यह वाट है और even numbers का set है तो descriptive form में देखें set of even numbers यानि एक statement की शकल में हमने लिखा तो then this becomes descriptive form बिल्कुल इसी तरह से tabular form को भी थोड़ा जो है हम आगे कुछ और examples के जरीए समयने की कोशिश चरही है for example अगर हमारे पास end is equal to set of first five natural numbers है इसको मैं टेबुलर फार्फ की शकल में अगर दिखू तो देखें element को किसी set के अंदर in list किया जाना है one two three four five यह आप कहे सकते हैं इसको मैंने लिखा tabular form है tabular form जैसे कि पहले की मैंने आपको बता दिया है elements को किसी set के अंदर in list करना और commas के जरीए यह दूसरे से separate करना यह चलाता है tabular form यह descriptive form था descriptive form से हमने इसमें लिखा समझाने के लिए tabular form है elements को हमने क्या किया set के अंदर in list किया तो इसी तरह की और बहुत सारी examples आप अपनी तरफ से भी कर सकते हैं तो इदर भी हम देखें उसी को अगर मैं set builder form में समझाना चाहूं तो यह देखें कैसे लिखेंगे x subject x belongs to natural numbers and x less than equals to 5 x less than equals to 5 यानि common property natural numbers की common property को मैंने लिखा इस तरह से x subject x belongs to natural numbers इसका मतलब यह हुआ कि set के अगर हम natural numbers लिखने जारे हैं जो कि या तो 5 के बरबर है या 5 से छोटे है इसका मतलब यह हुआ कि 1 to 5 natural numbers तो यह किराएगा set builder form तो यह आपका exercise 1.1 में जो ट्री major concepts आपके थे expressing set series यहाँ पर complete हो जाता है तो यकिनिंग students आपको समझ में आया होगा आज के लिए इतना कुछ thank you very much